मार शिवरात्री पर जरूर करे इन चीजों का दान, सभी संकट होंगे दूर नमस्कार, स्वागा थे आपका धर्म विज्ञान पर, मैं हूँ पल्लवी राजपुट हर साल फागुन मास के क्रिष्ण पक्ष की चतुरदशी तिति को मार शिवरात्री का पर्व मनाया जाता है शिव भक्तों के लिए यहाँ पर्व बेहत खास होता है वही इस साल मार शिवरात्री का पर्व 8 मर्च 2024 को मनाया जाएगा भुले नात की पुज़ा के लिए यहा दिन श्रेस्ट माना गया है ये शिव और शक्ति के मिलन का दिन माना जाता है ऐसा भी माना जाता है कि शिव और माता पारवदी का वेवा इस दिन हुआ था इसलिए यह पर्व हर साल शिवभक्तों द्वारा धूमधाम से मनाया जाता है इस दौरान कई लोग उपवाज भी रखते हैं जो बेहज शुब होता है यह भी कहा जाता है कि इस दिन भगवान शिव प्रत्वी पर मौजूद सभी शिवलिंग में विराजवान होते हैं इसलिए इस दिन की गई शिव की उपासना से कई गुना अधिक फल प्राप्त होता है ऐसे में कूज़ करने के अलावा दान करने का भी विशेश मैथ है दरसल दान का जीवन में बहुत मैथ होता है बिना स्वार्थ के गुप्त रूप से किया गया दान बहुत ही पुनिकारी होता है यदि आप मा शिवरात्री पर दान करना चाते हैं तो इन चीजों का दान आपके लिए लाबदायक हो सकता है मा शिवरात्री के दिन दूद या दूद से बनी चीजे का दान करना बेहत लाबकारी होता है शिवजी को दूद अती प्रिये है इसलिए इस दिन दूद का दान करना सही माना गया है मार शिवरात्री के शुब अफसर पर सभी को आप एक्छा अनुसार मंदिर में दान कर सकते हैं ऐसा करने से आपका दुरभाग खत्म होने लगता है शिवरात्री के सुबह कच्चे दूद, चावल और चीनी का किसी जरूतमन द्यक्ति को दान करना चाहिए हिंदु धर्म में अनाच के दान का काफी महत्व बताया गया है अन्य दान में गीहूं, चावल का दान करना चाहिए माशिवरात्री पर गाय का घी एक बरतन में रखकर दान करना परिवार के लिए शुब माना जाता है माशिवरात्री के दिन शुब अपसर पर काले तिल का दान संकट विपदाओं से रक्षा करता है इस दौरान वस्तरों का दान भी शुब होता है हमारे द्वारा दी गई चानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा यदि आपको यह वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेर और यूट्यूब चैनल घर्मविक्यान को सब्सक्राइब ना भूले थैंक्यू फॉर वाचिंग